नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, डिवीज लैब के अभी अभी नतीजे आते हुए दिखे हैं, रिजल्ट्स कैसे रहे इसके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन रिजल्ट्स पे रिएक्शन जो है वो नेगेटिव होता हुआ दिख रहा है। लगभग साढ़े तीन परसेंट स्टॉक टूट चुका है, थर्टी एट हंड्रेड थर्टीन के लेवल्स पे अभी ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। लगभग वन थर्टी फोर पॉइंट्स की गिरावट है। डेज लो पे कारोबार कर रहा है। एवरेज पूरे दिन के जो एवरेज वॉल्यूम्स होते हैं उसको सरपास कर दिया है स्टॉक के वॉल्यूम्स ने। अभी लगभग बारह बज के सैंतीस मिनट का समय हो रहा है एंड इस बीच पूरे दिन के एवरेज वॉल्यूम से ज्यादा शेयर में वॉल्यूम ट्रेड हो चुके हैं ऑलरेडी। अगर वॉल्यूम्स की बात करूं तो 6.4 लाख शेयर्स ट्रेड हो गए हैं एंड लगभग लगभग 5 लाख शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है। कैसे रहे नतीजे, नतीजे पे बात करते हैं। नतीजे डिस्कस करूंगा आप सभी के साथ तीन पैरामीटर्स पर, एक क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, एक ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और एक सबसे इंपॉर्टेंट मार्केट का क्या अनुमान था, मार्केट किस बेस पे, मतलब मार्केट क्या एस्टिमेट करके चल रहा था कि नतीजे कैसे रहेंगे, उसके सामने कंपनी ने कैसे पेश करे हैं, ये मेरे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि मार्केट की एक्सपेक्टेशंस पे अगर खरा उतरेगा शेयर तो मार्केट उसे रिवॉर्ड करेगा। तो चलिए दोस्तों, इसी के बारे में बात करता हूं एंड रिजल्ट्स डिस्कस करता हूं आप सभी के साथ बिना किसी देरी के। सबसे पहले जरा इसके कंसोलिडेटेड प्रॉफिट पे नजर डालते हैं। तो क्वार्टर वन का कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट कंपनी ने 702 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट पोस्ट कराया। 560 करोड़ से बढ़कर ये प्रॉफिट 702 करोड़ का हो गया, यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो काफी शानदार जंप देखने को मिल रहा है। एंड लगभग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो 895 करोड़ से कंपनी का प्रॉफिट घटकर 702 करोड़ पे रह गया, यानी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कमजोर, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मजबूत। अब अपने फाइनल नंबर्स देखते हैं कि मार्केट का एस्टिमेट क्या था। तो मार्केट के एस्टिमेट ऑलमोस्ट 700 करोड़ के प्रॉफिट का ही था, 690 टू 700 करोड़ का। तो एग्जैक्टली जो मार्केट अनुमान लगा के चल रहा था वैसे ही नंबर पेश करें। फिर ये तीन साढ़े तीन परसेंट क्यों नीचे है मुझे समझ नहीं आ रहा। चलिए आगे देखते हैं। रेवेन्यू लगभग कंपनी ने 22,500 करोड़ का पोस्ट करा है, लगभग 19,600 करोड़ से बढ़कर ये रेवेन्यू आया है। And year on year basis पे तो बहुत अच्छा है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस देखें तो 2518 करोड़ से कहीं ना कहीं ये जो आपका रेवेन्यू है वो 2250 करोड़ पे आया है। मैंने शायद लास्ट अभी स्टार्टिंग में 1000 बोल दिया था तो मैं उसको थोड़ा सा बैक लेता हूं अपने वर्ड्स को दोस्तों, माफी चाहता हूं। रेवेन्यू जो है मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 1960 करोड़ से बढ़कर 2250 करोड़ पे आया है। And quarter on quarter basis पे 2500 करोड़ से घटकर 2250 करोड़ पे आया है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रेवेन्यू भी कम हुआ है, प्रॉफिट भी कम हुआ है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रेवेन्यू भी ज़्यादा है एंड प्रॉफिट भी ज़्यादा है। आगे बढ़ते हैं, एबिटा मार्जिन्स को देखें तो लगभग thirty six point, sorry, thirty seven point six percent पे आ गए हैं, forty three point four six percent से घटकर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, एंड मार्केट एस्टिमेट लगा के चल रहा था 41% के लगभग कंपनी जो है मार्जिन पेश करेगी, and quarter on quarter basis पे भी 44% से घटकर 37.6% पे आए हैं। तो ये नंबर्स जो है आप कह सकते हैं थोड़े स्लाइटली खराब हैं, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तो सब कुछ डाउन है, चाहे वो मार्जिन हो, रेवेन्यू या वो प्रॉफिट हो। In fact margin quarter on quarter plus year on year basis पे भी कमजोर है, मार्केट की एक्सपेक्टेशन से भी कमजोर है, तो ये कुछ खराब ज्यादा हो गया है। प्रॉफिट की बात करें तो मार्केट के अनुमान से अच्छा प्रॉफिट है एंड आप ये भी कह सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफी अच्छा जंप है एंड रेवेन्यू में, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर काफी खराब दिख रहा है। तो यही एक कारण है जहां पे आप सभी ने थोड़ा सा वीकनेस आते हुए देखा है कंपनी के नंबर्स में, एंड इसी के कारण स्टॉक आपको डेज लो के पास ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। अब करना क्या चाहिए इसके बारे में बात करता हूं आप सभी के साथ। Thirty eight hundred twenty three के लेवल्स पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। मुझे लग रहा है पहला सपोर्ट 3800 के आसपास बनेगा, अगर वो ब्रेक करता है तो आपसे मैं एग्जिट की सलाह दूंगा। फिर लगभग 3650, 3600, 3700 तक ये स्टॉक विजिट कर सकता है। तो 3800 के प्रॉपर एसएल के साथ आप बने रहें इस स्टॉक में एंड अपनी पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं। बट मुझे लग रहा है वो ट्रिगर हो जाएगा क्योंकि स्टॉक के रिजल्ट्स थोड़े वीक साइड पे हैं एंड वो ट्रिगर होता है तो आपसे कहूंगा निकल ही जाएं आप। लेकिन लॉन्ग टर्म निवेशक है तो ये मेरी पिक रही है, बेस्ट पिक है मेरे हिसाब से, आपके लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो का हिस्सा है, तो बिल्कुल बने रहें, निश्चिंत बने रहें। हर गिरावट खरीदने का मौका ये स्टॉक आपको 5000 के लेवल्स दिखाएगा आने वाले 12 से 18 महीने में एंड 3800 का लेवल ऑलमोस्ट ब्रेक हो गया है, तो कोई फायदा ही नहीं है एसएल रखने का। 3808 के लेवल्स पे आ गया है अभी स्टॉक। दोस्तों अगर आप एक बढ़िया जगह अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा Paytm Money का, वहां से आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करें। मैंने अभी भी एक कम्युनिटी बॉक्स में पोस्ट शेयर करी कि आपका डीमेट अकाउंट कहां पे है सबसे ज्यादा, तो मैं देख रहा हूं कि Paytm Money पे सबसे कम है एंड ये मुझे काफी ज्यादा हैरान कर रहा है, शॉक कर रहा है। क्यों? क्योंकि वहां इतने अच्छे फीचर्स हैं आपके लिए। मतलब आपके पास एफएनओ में अगर आप काम करते हैं, स्पेशली ट्रेडिंग करते हैं इंट्राडे, तो आप वहां जाके जरूर जाइए, उनके पास काफी फीचर्स देते हैं वो आपको, जहां आप चार्ट से देखते देखते डायरेक्ट ट्रेड प्लेस कर सकते हो, आपको चार्ट छोड़ने तक की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप एक बार जाइए एंड वहां पे अपना अकाउंट ओपन करिए। अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है, काफी अच्छे उनके कहीं ना कहीं ब्रोकरेज चार्जेस भी सिंपल से ज़्यादा नहीं है। जहाँ पे आपको ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर देना पड़ता है वो फिफ्टीन रुपीज़ पर ऑर्डर का है केवल। तो आप अपना डीमेट अकाउंट Paytm Money में खोलें एंड अगर आप ऐसा करते हैं तो आप हमारे साथ भी डायरेक्ट जुड़ सकते हैं, जहाँ पे मैं आपको अपने पर्सनल व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करूंगा जहां पे हमारे सारे क्लाइंट्स हैं। यदि मेरी वीडियो डिवीज लैब के रिजल्ट्स के ऊपर हो आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.